आइए सुनते हैं आज की मेरी नई कहानी। वीडियो का पूरा मजा लेने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। रजनी की नजरें एक साधु से लड़ गई। वह साधु साधु नहीं था, स्वाद था। जवानी दीवानी होती है। रजनी भी जवान थी, खूबसूरत थी और उसकी इसी खूबसूरती पर साधु की रीझ गया था। साधु की झोपड़ी गांव से काफी दूर थी। उसकी झोपड़ी के करीबी एक नदी बहती थी। रजनी हर रोज देर रात में, जब पूरा गांव नींद के आगोश में समाया होता था, चुपचाप उठकर साधु की झोपड़ी में चली जाती और कई घंटे वहां रात बिताकर लौटती थी। रजनी और साधु का यह प्रेम मिलन महीनों तक चलता रहा। किसी को इसकी खबर नहीं थी। वह जानती थी कि उसकी इस हरकत का शायद किसी को भी पता नहीं था, क्योंकि यदि पता होता तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो कुछ कहता ही या कोई रोक टोक करता। रजनी और साधु की यह रासलीला चलती रही। वह गांव में भिक्षा मांगने आता था, मगर कुछ कहना होता वहीं पर कह जाता। उसका खाना वह स्वयं ले जाया करती थी, उसे स्वयं हाथों से खिलाती थी। रजनी तो साधु के मोह में बंधी हुई थी, लेकिन उसके घर वालों ने उसकी शादी तय कर दी। हो सकता है कि उन्हें रजनी और साधु के मिलन पर शक हो गया हो या किसी ने उनसे शिकायत कर दी हो। उस साधु से रजनी का पिन छुड़वाने का कोई और तरीका नहीं था। यह सबसे अच्छा तरीका था कि विवाह होने के बाद वह अपनी ससुराल चली जाएगी और उनका मिलान बंद हो जाएगा। रजनी की शादी हो गई। दो चार दिन बाद जब वह अपने ससुराल से वापस आई तो साधु के पास गई। साधु ने रजनी को कई झाड़ लगाए और काफी बुरा भला भी कहा। उसको साधु ने यहाँ तक कहा कि अपने पति को छोड़कर क्यों नहीं आ गई। जैसे तैसे रजनी ने अपने प्रेमी को खुश किया। मर्द त्रिया चरित्र के आगे तो मात ही खा जाता है, तो वह भी खा गया। रजनी का फिर वही क्रम चालू हो गया। कुछ दिनों बाद उसकी ससुराल से उसका पति उसे विदा कराने आ गया। उसके पति राकेश के साथ उसके परिवार के और लोग भी थे, उसके मित्र भी थे। रात में काफी देर तक खाने पीने का क्रम चलता रहा। रजनी को रात में बारह बजे बजे के बाद समय मिला। तब वह अपने प्रेमी का खाना लेकर चल दी। जब वह घर से बाहर जा रही थी उस समय उसका पति राकेश जाग रहा था। उसने तब किसी को आधी रात के समय में जाते देखा तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ और वह भी उठकर उसके पीछे पीछे चल दिया। रजनी काफी तेज चाल चलती हुई उस साधु की झोपड़ी पर पहुंची। रजनी ने खाना रख दिया। तू अब तक कहाँ थी? मैं भूखा मर रहा हूँ। तेरी राह देखते देखते मेरी आंख भी पथरा गई। देर हो जाने की वजह से साधु रजनी को तेज स्वर में डांटने लगा। रजनी ने कहा, आज मेरी ससुराल वाले मुझे लेने आए हैं, इसी वजह से देर हो गई है।
साधु ने उसके दो तीन झापड़ और खींच दिए और कहा, तू तो चली जाएगी, उसके बाद मेरा क्या होगा? उसने कहा, मेरे अंदर ज्वाला दहक रही है, तुम फिक्र क्यों कर रहे हो? तुम कल मत जाना। साधु ने कहा, परसों चली जाना, तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूँगा? फिक्र न करो, रजनी ने कहा, यदि संभव हुआ तो मैं कल तक रुक जाऊँगी और उसके बाद यदि मैं ज्यादा दिन तक न आ पाई तो तुम वहां आ जाना। मैं किसी न किसी बहाने तुमसे मिलने आती रहूंगी, यही ठीक रहेगा। साधु ने कहा, मैं वहीं आ जाऊंगा, फिर तुम्हें यहाँ नहीं आने पड़ेगा और हमारा मिलन होता रहेगा। राकेश झोपड़ी के पीछे खड़ा हुआ सब सुन रहा था, सब देख रहा था। उसकी आंखों में खून उतर आया था, उसके जी में आ रहा था कि उसी समय उन दोनों को जान से मार दे, मगर ना जाने क्या सोचकर वहां से चला गया और आकर चुपचाप अपने बिस्तर पर लेट गया। दूसरे दिन राकेश ने जानबूझकर जाने का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया। ये जानकर कि जाने का प्रोग्राम कैंसिल हो गया, रजनी बहुत खुश हुई, लेकिन उसने अपनी प्रसन्नता पति पर घर के किसी अन्य सदस्य पर जाहिर नहीं होने दी। दूसरे दिन रात में भोजन करने के बाद राकेश चुपचाप वहां से चला गया। वह वहां से तेज तेज चलता हुआ साधु की झोपड़ी पर आया। उसने वहां जाकर साधु के दो टुकड़े कर डाले और फिर वहीं पर खड़े एक पेड़ पर चढ़ गया। वह अपने आप को पत्तों से छुपाए हुए था। करीब एक घंटे बाद उसकी पत्नी रजनी वहां आ गई। वह एक हाथ में थाल में साधु के लिए भोजन लिए हुए थी। उसने दुल्हन की तरह सिंगार कर रखा था। रजनी शंकर की झोपड़ी में पहुंची। उसने वहां जाकर साधु शंकर के दो टुकड़े देखे। साधु की यह हालत देखकर रजनी की जो हालत हुई, उसने वहीं पास में पड़ा हुआ गंडासा उठा लिया था और नदी किनारे पर इधर से उधर तक दौड़ती फिर रही थी। निश्चित था कि यदि साधु का कत्ल करने वाला उसे मिल जाता तो वो उसके टुकड़े टुकड़े कर डालती। प्रेम और विरह की अग्नि में उसके तन बदन में आग लग रही थी। उसने नदी के किनारे पर इधर से उधर कई चक्कर काटे और जब कोई नजर न आया तो गंडासे को वहीं पर डालकर लकड़ी इकट्ठी करने लगी। कुछ लकड़ियां तो उसकी झोपड़ी में थी, कुछ और इकट्ठी की और फिर उसके सिर को धड़ से जोड़कर उसने धुएं की आग से उसमें आग लगा दी। उसका पति थके कदमों से नीचे उतरा और वापस जल्दी आकर अपने बिस्तर पर लेट गया।
कुछ देर बाद नींद ने उसे अपनी आगोश में ले लिया। रजनी भी आकर अपनी चारपाई पर लेट गई। वह पूरी रात एक मिनट को भी न सो सकी थी। अपने प्रेमी साधु की याद में पूरी रात आँसू बहाती रही। सुबह उठकर प्रतिदिन के आवश्यक कार्य को निपटा कर तैयार हो गई अपनी ससुराल जाने के लिए। यह सत्य है कि नारी का एक हृदय सागर की तरह विशाल और गहरा होता है। उसमें ना जाने क्या क्या समा सकता है। उसके चेहरे पर रात की घटना की जरा सी भी परछाई नहीं थी। चेहरे पर किसी तरह की कोई शिकन नहीं थी। राकेश ने भी कमाल का काम किया था। उसने रात की घटना का किसी से भी और उसने अपनी पत्नी को भी माफ कर दिया था कि जीवन में गलती किससे नहीं होती। गलती को यदि माफ ना किया जाए तो गलती करने वाला गलती और भी करता चला जाता है। शायद राकेश ने रजनी को इसलिए भी माफ कर दिया होगा क्योंकि उसने उसका काम ही तमाम कर दिया था। और उसने उस औरत को भी माफ कर दिया जिससे उसने गैर की बाहों में देख लिया था, जिसे वह जानता था कि वह बदचलन है। खैर, राकेश रजनी को अपने घर ले आया। वह उससे उसी तरह ईमानदारी से प्यार करता रहा जैसे कि लोग अपनी पत्नियों को प्यार करते हैं। काफी समय बीत गया, उनके बीच किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई। एक दिन रजनी और राकेश दोनों बाहर बैठे हुए थे। राकेश भोजन कर रहा था। गलती को यदि माफ ना किया जाए तो गलती करने वाला गलती और भी करता चला जाता है। शायद राकेश ने रजनी को इसलिए भी माफ कर दिया होगा क्योंकि उसने उसका काम ही तमाम कर दिया था। और उसने उस औरत को भी माफ कर दिया जिससे उसने गैर की बाहों में देख लिया था, जिसे वह जानता था कि वह बदचलन है। खैर, राकेश रजनी को अपने घर ले आया। वह उससे उसी तरह ईमानदारी से प्यार करता रहा जैसे कि लोग अपनी पत्नियों को प्यार करते हैं। काफी समय बीत गया, उनके बीच किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई। एक दिन रजनी और राकेश दोनों बाहर बैठे हुए थे। राकेश भोजन कर रहा था। राकेश रजनी को संबोधित करते हुए कहा, रजनी जरा एक गिलास पानी ले आना। अंदर कैसे जाऊं, डर लगता है। राकेश को हंसी आ गई, क्या बात है? रजनी ने कहा, तुम हंस क्यों रहे हो? हंसी इस बात पर आ रही है। राकेश ने कहा, तुम्हें अंदर घर में से गिलास लाते हुए डर लग रहा है। और उस समय डर नहीं लग रहा था जब तुम आधी रात को साधु की लाश के लिए नदी किनारे लकड़ियां चुराती फिर रही थी। ना जाने कैसे आज यह बात उसके दिल में आ गई थी और उसने कह दी, वरना बरसों गुजर गए थे, इस बात का उसने जिक्र तक नहीं किया। और तो और उससे यह कभी नहीं पूछा था कि उसने कभी किसी से प्यार भी किया था या नहीं। राकेश के मुंह से इस बात को सुनते ही रजनी की आंखें मसाल की तरह जल उठी।
वहीं थोड़ी दूर पर तलवार पड़ी थी, उसने लपक कर उसे उठा लिया और अपनी पूरी शक्ति से राकेश पर कई वार किए। राकेश एकदम सतर्क हो गया। वह चारपाई से कूदकर एक तरफ खड़ा हो गया। रजनी ने इतनी जोर से तलवार से उस पर वार किया था कि चारपाई की पाट भी कट गई। उसने राकेश पर कई बार वार किया। राकेश को अपनी भूल का एहसास हुआ। वह सोच रहा था कि उसने यह सब कहकर बहुत बड़ी भूल कर दी, मगर अब क्या हो सकता था, तीर कमान से निकल चुका था। बार बार उससे कहा, रजनी होश में आओ, गुस्से को थूक दो, तुम्हें परेशान करने या बेइज्जत करने का मेरा कोई इरादा नहीं था। तुम खुद सोचो कितने वर्ष हो गए, आज तक मैंने इस बारे में कोई जिक्र नहीं किया। मैं आज भी इस बारे में कुछ नहीं कहता, पता नहीं कैसे मेरे दिमाग में बात आ गई और मेरे मुंह से निकल गई। मुझे माफ कर दो रजनी। पर राकेश की बातों का कोई असर नहीं हुआ। वह वार पर वार करती रही। रजनी की आंखों में वैसा ही खून उतर आया था जैसा साधु शंकर के दो टुकड़े हुए लाश को देखकर उतरा था। राकेश ने आज वक्त की राख में दबी चिंगारी को हवा दे डाली थी। राकेश को अब लगने लगा था कि रजनी उसे जिंदा नहीं छोड़ेगी। थोड़ी देर बाद रजनी ने खुद अपने आप को मार डाला। राकेश को अपनी भूल पर एहसास हो रहा था, उसे बार बार अपनी गलती का एहसास हो रहा था। जो होना था वह तो हो गया था, उसका कोई इलाज नहीं था। एक तरह से कहा जा सकता था कि उसका घर बर्बाद हो गया था, जिसका जिम्मेदार वह खुद था। बातों ही बातों में उसकी पत्नी का अंत हो गया था। दोस्तों, राकेश ने उसे साधु के साथ उस दशा में देखने के बाद भी माफ कर दिया था, जो कोई भी मर्द किसी भी हालत में उसे जिंदा नहीं छोड़ता। लेकिन उसने आज भी उसे माफ कर दिया था, पर वह नहीं मानी और उसने अपना जीवन समाप्त कर लिया। दोस्तों, ऐसी ही AWESOME KAHANIYA पढ़ने और सुनने के लिए हमारे चैनल AWESOME KAHANIYA को प्लीज़ लाइक करना और अपने खूबसूरत दोस्तों के साथ शेयर करना और सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।